गुड मॉर्निंग क्लास बेटे, आज हमारा फर्स्ट क्लास का सिक्स लेक्चर है, ठीक है, हिंदी का। और आज हम पढ़ेंगे छोटे ऊ की मात्रा, ठीक है। बेटे, छोटा ऊ, ठीक है, ऊ की आवाज़ आएगी जब हम इसका यूज़ करेंगे, ठीक है। जैसे देखो, पा को बड़ा, पा को छोटा ऊ, ला पूल, ठीक है, ऊ की आवाज़ आ रही है। का को छोटा ऊ, टा को ई, या को आ, कुटिया। खा को बड़ा ऊ, श खुश। झानु ऊ न, मा को ऊ न, झुनमुन। ध ना को ऊ, श धनुष। सा को बड़ा आ, बा को ऊ ना, साबुन। ओके, जैसे देखो, र घ को ऊ रघु, त ना को ऊ तनु, घ को ऊ ला को आ घूला, ध को ऊ ला को आ धूला, सा को ऊ ख सुख, मा को ऊ ख मुख, ब को ऊ बड़ा आ बुआ, सा को ऊ ना को आ र सुनार, ला को ऊ हा को आ र लुहार, फा को ऊ हा को आ र फुहार। ठीक है, ऐसे आप भी बोलो। म ना को ऊ मनु, क टा को ऊ कटु, का को ऊ ला को ई कुली, घ को ऊ ड़ा गुड़, सा को ऊ ना सुन, बा को ऊ ना भुन, जा को ऊ का को आ मा जुकाम, पा को ऊ ला को आ वा पुलाव, जा को ऊ रा को आ बा जुराब, बा को ऊ खा को आ रा बुखार। ठीक है, ऐसे आपने भी बोलना है, ठीक है। और ऐसे हम जो है छोटे ऊ का यूज़ करते हैं। ओके बेटे, इसके साथ हम साथ ही पढ़ते हैं। देखो चुनमुन जैसे ये है, ठीक है, शब्द जोड़ने हैं और शब्द जोड़ के पढ़ना है आपने, ठीक है। जैसे देखो, चा को ऊ न, म को ऊ ना चुनमुन, दा को ऊ का को आ ना दुकान, प र पर, ग या को आ गया, चुनमुन दुकान पर गया। ठीक है, वह साबुन लाया, साबुन बहुत बड़ी थी, वह साबुन कुर्सी पर रखकर कुटिया चला गया। ठीक है, आपने ऐसे जो है शब्द जोड़ने हैं पहले और फिर सेंटेंस बनाना है। ठीक है, जैसे देखो, सा को आ बा को ऊ ना साबुन, ब ह को ऊ त बहुत, ब डा को ई बड़ी, था को ई थी, साबुन बहुत बड़ी थी। ठीक है, ऐसे वह साबुन कुर्सी पर रखकर कुटिया चला गया।
मुन की कुटिया का दरवाज़ा खुला था। चुनमुन बहुत खुश हुआ। तभी पुजारी आया। पुजारी गुलाब व तुलसी की माला लाया। पुजारी बहुत पुराना था। वह भगवान पर कुछ गुलाब जामुन चढ़ाएगा। ठीक है? जैसे बच्चे मैंने ये आपको चुनमुन पढ़ाया है ना, सेम ऐसे ये बुलबुल जो है वो पोइम है, ठीक है? ये आपने खुद पढ़नी है, ठीक है? पढ़ के रिकॉर्ड करके मुझे सेंड करनी है, ठीक है आपने? जैसे मैं एक बार बोल देती हूँ, फिर आप वैसे ही जो है वो बोलना, ठीक है? जैसे देखो, सुबह सुबह बुलबुल आती, मीठा मीठा गीत सुनाती, गीत सुनाकर खुश कर जाती, फुदक फुदक डाली पर गाती, जामुन खाकर फुर उड़ जाती, बुलबुल गीत सुहाना गाती, ठीक है? ऐसे आप ये पोइम पढ़ो और ऑडियो बना के मुझे सेंड करो और साथ में आपने और साथ में आपने जो है ये है छोटे उ की मात्रा, ये आपने टेन वर्ड्स लिखनी है, ठीक है? लिख के उसके मुझे मुझे पिक लेके सेंड करनी है, ठीक है? Thank you, have a nice day.